Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए ये paritoran लेकर के आई हूँ जो बनाने में एकदम इजी है। तो आज मैं ये आपको बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हमने ये कार्डबोर्ड लिया है और इसकी हमने लंबाई रख ली है आठ इंच। और अब हम ये ऊन लेंगे और इसे इस तरह से ये कार्डबोर्ड पर बांध लेते हैं ऐसे। और इस तरह से ये हम इस धागों को ऐसे करके सौ बार लपेट लेते हैं। ये ऐसे, ये सौ बार हमने ये धागों को लपेट लिया है। और अब हम ये कार्डबोर्ड से इन धागों को ऐसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने ये निकाल लिए हैं। और अब हम ये पूरे धागों को बराबर करके और वैसे बीचों बीच एक गांठ बांध लेंगे। ये थोड़ी टाइट बांधनी है गांठ, जिससे कि ये धागे खुले नहीं, ऐसे करके। और अब हम ये प-, ये डॉल का फेस बना लेते हैं ऐसे करके। और यहाँ पर भी हम ये थोड़ी टाइट गांठ बांध लेंगे, ये ऐसे करके। अब हम ये एक फिर छोटा कार्डबोर्ड लेंगे और इसकी लंबाई रखेंगे हम पाँच इंच। और इसी तरह से हम इस पर भी हम ये तीस बार ये धागों को लपेट लेंगे और इसी तरह से ये धागे निकाल लेते हैं ये, और बराबर करके पूरे धागों को। और ये जो हमने शॉर्ट धागे लपेटे थे ऐसे, और इसके बीचों बीच से हम ये ऐसे निकाल लेंगे। और यहाँ पर भी इसे खींच के बराबर करके पूरे धागों को बांध लेते हैं ऐसे। ये देखिए, और ये पट्टी ली है फिर हमने। फ्रेंड्स, ये पट्टी अगर आपको नहीं बता बनानी आती हो तो ये कमेंट करके बताएं। ये हमने पिछली वीडियो में भी बनानी बताई हुई है। और इस तरह से हम इसे सिल लेते हैं ऐसे करके।
ये देखिए हमने इसे सिल लिया है। और फिर हम ये दूसरे कलर की ऊन लेते हैं ऐसे, और इसके हम दो या दो दो चार की चेन बना लेंगे ऐसे सिंगल क्रोशिया करके। और अब हम ये चार धागे लेंगे ऐसे बीचों बीच खींच करके ऐसे, और इस तरह से हम ये धागों को निकाल के और इस इन चार धागों में से डबल क्रोशिया करके तीन बार निकाल लेते हैं। और फिर ये एक सिंगल चेन और फिर इसी तरह से चार धागे लेंगे और इस तरह से डबल क्रोशिया करके तीन बार निकाल लेते हैं ऐसे। फिर एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे और फिर चार धागे, और इसी तरह से हम ये पूरे राउंड को ऐसे ही कंप्लीट कर लेते हैं, चार चार धागे लेके हर बार। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये पूरे राउंड को कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम ये दूसरा राउंड बना करके बताएंगे। जो ये हमने सिंगल क्रोशिया ये चेन बनाई थी सिंगल क्रोशिया की, ये बीचों बीच यहाँ से ये दूसरे कलर की ऊन लेंगे ऐसे, और इसी तरह से हम ये डबल क्रोशिया करके तीन बार फिर ऐसे ही निकाल लेंगे, जैसे हमने ये चार धागों को बताया था बना के, ऐसे करके ये इसी में से तीन बार निकाल लेंगे डबल क्रोशिया करके। देखिए ऐसे। और यहाँ पर हम एक दो दो की चेन बनाई है और फिर अगले होल में से ही ऐसे निकाल लेंगे डबल क्रोशिया करके तीन बार। पहले हमने एक सिंगल क्रोशिया करा था, एक की चैन, और फिर अब हम यहाँ पर दो की चैन बनाएंगे डबल ऐसे दो बार दो बार सिंगल क्रोशिया करके। और इसी तरह से हम हर हर होल में से ये ऐसे तीन बार निकाल लेंगे और दो की चेन बना लेंगे ये ऐसे, और इसे भी हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इस दूसरे राउंड को भी कंप्लीट कर लिया है। ये बनाने में फ्रेंड्स एकदम बहुत ही इजी है। अब हम फिर ये जो ये पहले वाली ऊन थी इसी दूसरे राउंड को भी इससे बनाएंगे।
ऐसे करके यहाँ जो हमने दो की चैन बनाई थी उसके बीचों बीच से हम ऐसे निकाल लेंगे। फिर इसी तरह से तीन बार डबल क्रोशिया करके, और पहले हमने इसमें दो की चैन बनाई थी, अब हम इसमें तीन की बनाएंगे। पहले एक की, फिर दो, और उसके बाद हमने ये तीन की चेन बनाई है ऐसे करके। और इसी तरह से हम तीन बार हर बार हर होल में से ऐसे निकाल लेंगे डबल क्रोशिया करके। और इस राउंड को भी हम ऐसे कंप्लीट कर लेते हैं जैसे हमने पहला वाला किया था। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये तीन राउंड कंप्लीट हो गए हैं ऐसे। अब हम एक चैन बना लेंगे। ये सात की चैन बना ली है हमने और इसे हम यहाँ पट्टी में जॉइंट कर देंगे। यहाँ पर ये ऐसे करके ये हमने इसे पट्टी पर जॉइंट कर दिया है। इसके बाद हम ये फिर वापस ये पीछे की साइड करके और यहाँ पर फिर सात की चेन बना लेंगे एक, और इसे यहाँ पर जॉइंट कर देते हैं ऐसे। और इसी तरह से हम इधर साइड भी जॉइंट कर लेंगे। ये देखो, इस तरह से हमने दोनों तरफ से पट्टी में इस डॉल को जॉइंट कर लिया है ऐसे। और अब हम यहाँ से बिल्कुल पट्टी से ये धागे को निकालेंगे ऐसे करके ऐसे। और इस पट यहाँ पर हम ये दस की एक चेन बना लेंगे सिंगल क्रोशिया करके ऐसे। दस की ये चेन बना करके हम और इसे यहाँ पर जॉइंट कर लेते हैं ये वाले होल में। और फिर इसी तरह से एक दस की चेन बना लेते हैं सिंगल सिंगल क्रोशिया करके। और फिर ऐसे यहाँ पर इसे जॉइंट कर देंगे। और इसी तरह से हम ये पूरे चारों ओर इसके ये दस दस की चेन बना करके जॉइंट कर लेते हैं। और ऐसे। ये देखिए, इस तरह से हमने ये दस दस की चेन बना करके हर होल में इसे जोड़ लिया है। और अब हम ये पाँच की पाँच की या सात की एक फिर चेन बनाएंगे। यहाँ पर मैंने ये सात की चेन बनाई है और इसे जो ये दस की चेन बनाई थी इसके बिल्कुल बीचों बीच खींच करके इसे फिर जॉइंट कर लेते हैं ऐसे। और फिर इसी तरह से हम सात सात की चेन बना करके जो दस दस की चेन बनाई थी उसमें हम ऐसे ही जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, और इसी तरह से हम पूरे राउंड को ये कंप्लीट कर लेते हैं ऐसे, जिससे हमने ये बनाया है। ये देखिए, हमारा ये दूसरा राउंड भी कंप्लीट हो गया है और इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे धागे को। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा लुक आया है, ये देखिए। और अब हम इसकी बाजू बना लेते हैं डॉल की। ऐसे थोड़ा सा आगे की साइड छोड़ करके धागों को ऐसे, और यहाँ पर हम इस तरह से पाँच छः बार लपेट लेंगे धागे को ऐसे करके और यहाँ कट कर लेंगे। फिर इसी तरह से ये दूसरी साइड भी इसी तरह से लपेट लेते हैं, देखिए ऐसे। और इस तरह से ये डॉल की बाजू बन गई हैं, देखिए। और यहाँ पर हमने ये इसकी आई आई बना दी है। और इस तरह से हम ये धागे को निकाल करके ऐसे इसके बीचों बीच इसका हम ये मुंह बना लेते हैं, देखिए ऐसे। और यहाँ पर एक हम हल्की सी गांठ बांध लेंगे ऐसे और इस तरह से। और अब हम ये फुंदने बनाने बताएंगे। ये हमने एक कार्डबोर्ड लिया है, आप इससे बड़ा या छोटा भी ले सकते हैं। और इस तरह से हम इस पर ये सात बार ये धागों को लपेट लेंगे और इस तरह से धा, पूरे धागों को निकाल के और बराबर बराबर कर लेंगे। और इसके बीचों बीच इस तरह से निकाल के जो ये चेन बनाई थी और इस तरह से लपेट लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो इन फुंदनों को काट भी सकते हैं, लेकिन ये ने मैंने काटा नहीं है।
क्योंकि ये बिन कटे भी सुंदर लग रहे हैं इस तरह से। और हमने ये पूरे पर ये फुंदने लगा लिए हैं और ये हमारी paritoran बन कर के तैयार हो गई है। आप इस तरह से ये दूसरा वाला वो भी बना सकते हैं डिज़ाइन, जैसे ये बनाया है। और यहाँ पर हम इसे थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं ये नग लगा करके, ऐसे करके। आप चाहे और सुंदर भी बना सकते हैं ये नग नग या फूल वूल लगा करके ऐसे। और यहाँ पट्टी पर ये मैंने पेंसिल वाले फूल लगाए हैं, देखिए। अगर आपको ये फूल बनाने नहीं आते हों पेंसिल वाले तो ये कमेंट करके बताएं, मैं ये बनाना बता सकती हूँ। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है हमारी paritoran. तो फ्रेंड्स ये हमारी paritoran बन कर के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। Bye bye.